नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, welcome, सुस्वागतम है आप सभी विद्यार्थियों का इस प्यारे से प्लेटफॉर्म Dear learner's पर। आप हैं मेरे यानी शशांक तिवारी के साथ में पढ़ रहे हैं Cdp की बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास। और आज की जो क्लास है आपके सामने मैं डिस्कस कर रहा हूं। आप लोगों का हमेशा से कमेंट रहता है कि सर जूम करिए। मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि आज मैंने सर्वाधिक जूम करके रखा हुआ है और आपको मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। अब इससे ज़्यादा जूम करने में प्यारे बच्चे फिर पूरा क्वेश्चन जो है वो पूरा का पूरा स्क्रीन पर नहीं आता है, तो यहाँ तक जूम किया जा सकता है। मैं वहाँ तक, मैंने वहाँ तक जूम करके रखा हुआ है। एक मिनट, हाँ तो प्यारे बच्चे यहाँ तक जूम किया जा सकता है और मुझे ऐसा लगता है कि आपको फुल स्क्रीन में पूरा का पूरा क्वेश्चन दिखाई। ये जो आप साइड लाइन देख रहे हैं ये लाइन कटी नहीं है, ये वहीं तक प्रश्न ही है और ये प्रश्न टाइप किया गया है, ना कि वहाँ से उठाकर सीधे रखा गया है। ठीक है, शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। मैं आपको इस क्लास लेने के पहले थोड़ी सी बातें बता दूं कि आज की ये जो आप क्लास देख रहे हैं, एक मिनट रुक जाइए, ठीक है, आज की जो इस क्लास को आप देख रहे हैं ये है फरवरी माह में हुआ 2018 का Previous year paper है, जो कि Ctet ने या आप सक, आप, आप कह सकते हैं सीबीएसई बोर्ड ने लिया हुआ था बच्चों का, वही ये पेपर है। और इस पेपर में आज हम बहुत ही क्वालिटी डिस्कशन करेंगे, बहुत ही अच्छा डिस्कशन करेंगे। आप सभी हमारे साथ आखिरी तक बने रहें और देखते रहें पेपर का डिस्कशन, क्योंकि हर बार की अपेक्षा इस बार भी यहीं से प्रश्न पूछे जाने की पूरी संभावना है। और फिर बच्चे याद रखिए, ये भारत है, यहाँ पर प्रीवियस ईयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सबसे पहले अगर आप पढ़ाई शुरू करते हैं, तैयारी शुरू करते हैं, तो प्रीवियस ईयर हमेशा आपका हथियार होगा, हमेशा आप उसको अपने साथ में रखेंगे। ये आपकी सफलता को ज़्यादा अच्छा बनाएगा, ज़्यादा ही सुगम बनाएगा। बात करते हैं प्रश्न नंबर पहले की बात करें, इसके पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जितने भी बच्चे हमें देख रहे हैं वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, लाइक करें। अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करें, अगर कहीं कमी है तो हमें फीडबैक ज़रूर दें, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि सर दिक्कत क्या हो रही है, हम उस दिक्कत को नित प्रतिनित सुधारने की प्रॉपर कोशिश करते रहेंगे। हम आपकी सेवा में तत्पर हैं। आप जो हमको सलाह देते हैं, सुझाव देते हैं, हमारे लिए बहुत ही एक मायने रखता है। और बाकी शुरू करते हैं क्लास को। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जितने भी नए बंधु आए हैं उनका तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है उनका। आप आए, जुड़े हमारी इस मुहिम से, हमारे इस Ctet के मुहिम से जुड़ेंगे, आपको 101% सफलता या आप कह सकते हैं फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, आपको अपनी परीक्षाओं में जो सहायता ज़रूर मिलेगी। शुरू करें आज की इस क्लास को, आ, सभी बच्चे जुड़ जाएं और सभी के सभी मैं क्लास की शुरुआत में ही कह देता हूँ कि जब क्लास आखिर हो तो अपने जो आपने स्कोर किया है, जो आपने सॉल्व किया है, तो ईमानदारी से अपना स्कोर ज़रूर बताएं, हाँ, क्योंकि आप, आप अगर अपना स्कोर बताते हैं तो उससे आपका इवेल्युएशन होता है, उससे आपका आकलन होता है। आप अपनी तैयारी का खुद भी आकलन करते हैं और हम भी आपकी तैयारी से कहीं ना कहीं अपडेट होते रहते हैं कि कौन से बच्चे या कौन-कौन से बच्चे किस किस तैयारी पर हैं। तो कृपया ईमानदारी से जैसे ही ये पूरा का पूरा पेपर ख़त्म होता है आप अपना स्कोर ज़रूर दें। मेरे आंसर देने के पहले आप अपना आंसर ज़रूर दिया करें, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर रखें। शुरू करते हैं आज की इस क्लास को प्रश्न नंबर पहले से। जैसा कि प्यारे बच्चे आप प्रश्न नंबर एक में देख रहे होंगे, देख रहे हैं कि लिखा है आनुवंशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन था कथन सत्य है। आनुवंशिकता का मतलब है हेरेडिटी और पर्यावरण का मतलब होता है इन्वायरमेंट। तो हेरेडिटी एंड एनवायरनमेंट के अगर हम बारे में बात करें, भूमिका के बारे में बात करें, तो कौन सा पहलू जो सत्य है। लिखा है विकास के कुछ पहलू आनुवंशिकता और कुछ अन्य पर्यावरण से अधिक प्रभावित होते हैं। मतलब कुछ आनुवंशिकता से प्रभावित होते हैं तो कुछ हमारे एनवायरनमेंट से प्रभावित होते हैं। थोड़ी ठीक बात है, लेकिन हम सब देखेंगे पहले। देखो CTET पास करने का एक आपको मूल मंत्र मैं बता देता हूं। कभी भी आपको कोई भी क्वेश्चन मिले सबसे पहले पूरे के पूरे क्वेश्चन को पढ़िए, कभी भी किसी भी आंसर को छोड़ना नहीं है, क्योंकि जरूरी नहीं कि यही ऑप्शन बेस्ट हो, हो सकता है इससे भी बेस्ट वाला ऑप्शन सही ये भी है, हो सकता है इससे भी बेस्ट नीचे मिले और नहीं मिले तो फिर तुम इसको सही करेंगे आके। दूसरा लिखा सीखने और प्रदर्शन करने की एक बच्चे की क्षमता जीनों द्वारा पूरी तरह से नहीं, ऐसा नहीं होता है। मैंने आपको बताया है कि आपके जो गुण हैं, आप में जो जितनी भी विशेषताएं आई हैं जो आप कर सकते हैं, वो केवल अनुवंशिकता से नहीं आ सकता है और केवल पर्यावरण से नहीं आ सकता है, बल्कि दोनों के मध्य जब अंतर अंतःक्रिया होती है तब हमारे वर्चू या हमारे गुण निकल के सामने आते हैं। तो ये तो गलत बात है। अच्छी देखभाल और पौष्टिक आहार बच्चे के किसी जन्मजात विकार को दूर कर सकते हैं, बिल्कुल गलत बात है भाई। जन्मजात विकार होता है कलर ब्लाइंडनेस। अगर कलर ब्लाइंडनेस जो होता है ये एक असाध्य बीमारी है जिसको आप दूर नहीं कर सकते हैं। तो याद रखिएगा जो जी जो जेनेटिक विकार है, ठीक है, जैसे किसी में एड्स है तो उसको आप दूर नहीं कर सकते हैं, हेपेटाइटिस बी है आप दूर नहीं कर सकते हैं, अगर उसमें वर्णांधता है तो आप दूर नहीं कर सकते हैं। यानी जन्मजात विकारों को यहाँ तक कि डॉक्टर भी नहीं दूर कर पाता है, और पौष्टिक आहार इनकी तो बात ही छोड़ दो तो गलत है। पर्यावरण केवल, याद रखिए मैंने कई बार आपको बोला है कि जो केवल शब्द है ये बहुत ही ज्यादा घातक होता है।
Cdp के क्वेश्चन करते समय आप जहां भी केवल आए आप उनको सीधा गलत कर सकते हैं, कभी भी वो सही नहीं होते हैं। हमारे पास केवल एक ही प्रकार का ऑप्शन बच रहा है। अब देखो इसमें ये कह रहा है कि जो हमारे जितने भी हमारे अंदर या बच्चे के अंदर जो गुण होते हैं, कुछ आनुवंशिकता के कारण आते हैं और कुछ हेरिडिटी, कुछ इन्वायरमेंट यानी पर्यावरण के कारण आते हैं। यानी कुछ जो होते हैं हेरिडिटी से ज़्यादा प्रभावित होते हैं और कुछ होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं पर्यावरण से। तो मतलब आधे आधे लगभग गुण। तो आप यही कहेंगे कि अंतःक्रिया के द्वारा ही, अगर अंतःक्रिया होता तो हम उसको लिखते, लेकिन सबसे बेस्ट एग्जाम्पल यही हमें लग रहा है, हम इसको सही करेंगे। Ctet में किसी आप रट के तभी तो Ctet पास क्यों नहीं होता है, क्योंकि Ctet में कुछ फिक्स नहीं होता है कि यही ऑप्शन होगा। अगर इससे बेहतर मान लो नीचे लिखा होता कि अनुवंशिकता और पर्यावरण की के बीच अंतःक्रिया, तो हम इसको छोड़ देते, उसको सही कर लेते। समझ गए मेरे बच्चे, याद रखती है। आगे आगे की बात करते हैं। देखो प्रश्न नंबर दो, देखो प्रश्न नंबर जो दो लिखा हुआ है, दो लिखा हुआ है प्यारे बच्चे, कहाँ है पॉइंटर ही है। दो जो लिखा हुआ है वो कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्याजे के सिद्धांत के अनुसार नहीं कहा जा सकता। याद रखिए, मतलब तीन तीन यहाँ पर ऑप्शन ऐसे होंगे जो प्याजे के अनुसार सही हैं और एक ऐसा होगा जो प्याजे के अनुसार क्या है, गलत है। तो प्याजे ने कहा है कि विकास विकास गुणात्मक चरणों में होता है, यानी विकास जो होता है वो कैसा होता है, क्वालिटेटिव होता है। ये इसका मतलब क्या है, क्वाली क्वालिटेटिव होता है। आप कहेंगे बिल्कुल ठीक बात है भाई, जो डेवलपमेंट होता है वो कैसा होता है, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव दोनों होता है। अलग अलग इसी बात को कहिए कि विकास होता है वो क्वालिटेटिव होता है और विकास होता है वो डेवलपमेंट होता है वो क्वांटिटेटिव होता है। तो एक ही बात है, ये ठीक बात है। बच्चे अपनी दुनिया के बारे में ज्ञान का निर्माण और उपयोग करते हैं, बिल्कुल सही बात है भाई। प्याजे जो हैं इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने ये कहा था कि बच्चे बच्चे को क्या कहा था, लिटिल साइंटिस्ट कहा था। और साइंटिस्ट जो होता है वो अपने ज्ञान का निर्माण खुद ही तो करता है, अपनी एक सोच दुनिया के बारे में खुद ही बनाते, ये भी इन्होंने कहा है। निरंतर अभ्यास से अधिगम होता है, ये बात इन्होंने नहीं कही है, ये बात प्याजे की नहीं है। हाँ, बच्चे पर्यावरण से क्रिया करते हैं, ये बात प्याजे ने कही है। आपको क्या ढूंढना था, आपको गलत ही तो ढूंढना था, आपको नहीं ही तो ढूंढना था। तो ये तीन बातें जो हैं जिसमें मैंने सही का टिक किया हुआ है, मैंने राइट टिक किया हुआ है, ये कैसे हैं, तीनों प्याजे के द्वारा कही गई हैं, जबकि तीसरी क्या है, प्याजे के द्वारा नहीं कही गई। और यही आपको पाना था, तो बताओ क्या सही हो जाएगा। तो यहाँ पर इरेजर का प्रयोग करेंगे, इनको हटा देंगे हम और हम सही वाले में अपने आंसर मार्क कर लेंगे कौन सा सही है। तो आप कहोगे सर जी तीसरा नंबर सही है, क्योंकि तीसरे नंबर के बारे में प्याजे ने नहीं बताया है। प्याजे ने ये नहीं कहा कि निरंतर अभ्यास से अधिगम, तो ये बात प्याजे ने नहीं कही है। I hope आपको बात समझ में आई होगी। प्यारे बच्चे, डिस्कशन में आप अगर बराबर बने रहेंगे तो आपको क्वालिटी डिस्कशन समझ में जरूर आएगा। ठीक है, तीसरे नंबर में आ जाओ।
तीसरे नंबर की बात कर लेते हैं। जब क्वेश्चन छोटा होगा तो इसको ज़्यादा जूम कर लिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आ जाओ, देखो तीसरा नंबर लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है। देखो ये जो प्रश्न है बहुत बेहतरीन प्रश्न है, इसको जिन बच्चों ने ध्यान से नहीं देखा वो गलत कर लेंगे। कह रहा है निम्न में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक विचार की एक सीमा नहीं है, यानी जो तीन होंगे सीमा नहीं है यानी विशेषता है। ध्यान से सुनना भाई, जैसे पूर्व संक्रियात्मक विकास है, ठीक है, उसकी तीन सीमाएं होंगी। तीन सीमाएं का मतलब है तीन क्या होंगी उसकी, कि मतलब बस यहां तक हो सकता है बाकी नहीं हो सकता है। और एक ऐसा होगा जो उसकी क्या होगी, विशेषता होगी, वही तो उसकी सीमा नहीं होगी। भाई आप खुद ही सोचिए, हम कहें कि आप यहां तक जा सकते हैं, आपकी ये सीमा है, और हम कहें आपकी सीमा नहीं है, यानी आपकी विशेषता क्या है, आप क्या कर सकते हैं। देखो पूर्व संक्रियात्मक का मतलब होता है प्यारे भैया प्री ऑपरेशनल स्टेज। क्या होता है, तो आप कहोगे प्री ऑपरेशनल, इसका मतलब होता है पियाजे ने जो हमारी अवस्थाएं दी थी बच्चे की, sensory motor stage, pre operational, operational और आ, उसको कहा था लास्ट में कहा था औपचारिक अवस्था या फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। तो प्री ऑपरेशनल का जो समय होता है वो होता है दो से लेकर के छह साल तक, याद करिए। इसी को आप कह सकते हैं प्री चाइल्डहुड, माने पूर्व बाल्यावस्था। क्या कह सकते हैं इसको, कह सकते हैं आप पूर्व पूर्व बाल्यावस्था, ठीक है, पूर्व बाल्यावस्था। अब मुझे एक बात बात बताइए, जब बच्चा पूर्व बाल्यावस्था में है तो क्या वो ध्यान केंद्रित करने की उसमें प्रवृत्ति होगी? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं होगी। यानी ये क्या है, ये एक सीमा है। सीमा का मतलब ये एक रुकावट है कि यहाँ के आगे बच्चा नहीं जा सकता है, तो आप कहेंगे ठीक बात है। फिर प्रति फिर प्रतीकात्मक विचार का विकास, तो ये तो होता है, मतलब जो बच्चा होता है वो कैसे सीखता है, तो सिंबल्स के माध्यम से सीखता है, प्रतीकों के माध्यम से सीखता है, तो ये तो होता है। मतलब ये क्या है, एक विशेषता। और अब याद रखिए आपको विशेषता ही ढूंढनी है। अहम मान्यता, अहम मान्यता का मतलब होता है कि किसी चीज को एक अपने दिमाग में विचार बिठा लेता है, ऐसा नहीं होता है। बच्चा इसमें जिज्ञासु बहुत होता है। प्रश्न और अनुत्क्रमणीयता का मतलब होता है उसको ये नहीं समझ में आता है कि अगर पानी से क्या बनती है, बर्फ बनती है। अगर पानी से भैया बर्फ बनती है तो वो ये नहीं, ये, ये दिमाग नहीं लगा पाता है कि बर्फ से पानी कैसे बनता है। भाई ये लिखा हुआ है जो जो अनुक्रमण, इसका मतलब होता है इर्रे, इर्रिवर्सिबल। इर्रिवर्सिबल का मतलब होता है इधर से इधर की तरफ जाना और इधर से इधर की तरफ आना। लेकिन बच्चा सिर्फ एक साइड जा पाता है, उसको इतना पता होता है कि पानी से बर्फ बनती है, परंतु अगर कहें, अगर आप कहेंगे बर्फ से पानी बनता है तो वो समझ नहीं पाएगा। यानी ये जो तीन, ये जो तीनों हैं ये क्या है, उसकी सीमाएं हैं। सीमाएं का मतलब होता है कि इसके आगे वो नहीं सोच सकता, इसके आगे वो नहीं जा सकता है। और कौन सा क्या है कि सीमा नहीं है। पर बच्चे एक मिनट रुकेंगे, पावर कहीं ना कहीं कट हुआ है, जरा सा हम देख लेते हैं उसको। देखिए तो बच्चों पावर का जो सिस्टम है वो यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ है, तो पावर अक्सर कट हो जाता है, इसलिए थोड़ी सी असुविधा का आपको सामने करना पड़ता है, इसलिए थोड़ी सी माफ़ी चाहेंगे आपसे। तो मैंने ये कहा था कि ये जो तीनों हैं ये तीनों क्या हैं, तो ये तीनों की तीनों सीमाएं हैं पूर्व बाल्या, पूर्व बाल्यावस्था में या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। ये जो पूर्व बाल्यावस्था, इसी को पियाजे ने पूर्व संक्रियात्मक अवस्था भी कहा है। और एक ये है जो इसकी विशेषता है, तो प्यारे भैया यही तो पूछ रहा था आपसे, आपसे ये पूछ रहा था कि मुझे एक बात बताइए भैया, आपसे ये कह रहा था कि मुझे एक बात बताइए, क्या बताइए कि जो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की एक विशेषता है, यही यही बात तो आपसे पूछ रहा था, तो आप कहेंगे जी हाँ, वो यही बात हमसे पूछने की कोशिश कर रहा था। I hope आपको समझ में बात आई होगी कि, और ये दिमाग लगाते रहना कि पूर्व संक्रियात्मक विचार की सीमा नहीं है, यानी उसकी विशेषता पूछ रहा था, तो बच्चा सिंबल से सीखता है, बिल्कुल सही बात है, तो यही हमारा आंसर सही हो जाएगा। आगे सुनो, चौथे नंबर में देखो आगे, चौथा नंबर लिखा हुआ है, लिखा हुआ है फिल इन द ब्लैंक्स के अलावा निम्नलिखित कारणों से खेल युवा बच्चों के विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। के अलावा माने किसको छोड़कर, जब कभी अलावा की बात कर दी याद रखना कि उसको छोड़ करके, माने किसको छोड़ करके निम्नलिखित कारणों से खेल युवा बच्चों में विकास, विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
तो वे शारीरिक निपुणता प्राप्त करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। मतलब खेल क्या करता है, शारीरिक शारीरिक निपुणता देता है, बिल्कुल ठीक बात है। उनकी इंद्रियों को उत्तेजित करता है, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि जब बच्चा खेलता है, आप भी जब खेलने जाते हैं तो आप उत्तेजित हो जाते हैं। बल्लेबाजी आ रही है, फील्डिंग हो रहा है, उत्तेजित होकर करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। समय बिताने का सुखद तरीका यह थोड़ी कम बात सही है। फिर लिखा है नए कौशल हासिल करने और सीखने और सीखते हैं जब उन्हें कि उन्हें कब प्रयोग किया जाए, बिल्कुल ठीक है। बच्चा जब साथ में खेलता है तो क्या सीखता है, तो आप कहेंगे कोऑपरेशन सीखता है, टीम वर्क सीखता है, एक दूसरे की मदद करना सीखता है, एक दूसरे के साथ खेलना सीखता है, यानी कुल मिला के सामाजिकता सीखता है। तो खेल जो होते हैं वो उसको शारीरिक निपुणता प्रदान करते हैं, उसकी इंद्रियों को उत्तेजित करते हैं और नए नए कौशल वो सीखता है, हासिल करता है और उन्हें कब प्रयोग किया जाए वो सीखता है। लेकिन याद रखिए समय बिताने का सुखद तरीका है, तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि बच्चे का आप समय बितवाना चाह रहे हैं। जीवन में बहुत सारे उसको काम है, तो आप समय बिताने के लिए ऐसा नहीं कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा ये है, ये थोड़ा सा गलत बात हम मुझे लग रही है, क्योंकि ये बात नहीं होनी चाहिए। ये समय बिताने का जो है सुखद तरीका तो नहीं हो सकता है। तो आप कहेंगे जो तीसरा नंबर, इसको छोड़ करके समय बिताने का सुखद तरीका, समय बिताने का सुखद तरीका तो वो कहीं अपनी कहीं जाकर भी कर सकता है, कहीं जाना चाह रहा है, नानी के यहाँ जाना चाह रहा है, अपनी मौसी के यहाँ कहीं भी जाना चाह रहा है, कहीं पार्क में जाकर के कर सकता है, झूला झूल के कर सकता है, तो ऐसा नहीं है। तो शरीर के लिए ये बात थोड़ी सी कम डाइजेस्टिव है, तो इसलिए हम इसी को क्या करेंगे कि इसको छोड़ करके इसके अलावा निम्नलिखित सारे के सारे क्या हैं, खेल युवाओं युवा बच्चों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, इसीलिए बच्चों को खेलना चाहिए। ठीक है, आगे आ जाइए, आगे की बात करेंगे हम लोग। देखिए पांचवा नंबर, पांचवें नंबर की बात देखें। पांचवा नंबर जो लिखा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों को गंभीर रूप से सोचने, अब गंभीर रूप से सोचने का मतलब होता है ये देखो लिखा हुआ क्रिटिकली या क्रिटिकल थिंकिंग। मैंने आपको कई बार बताया है कि आलोचनात्मक चिंतन का है तब भी उसका मतलब होता है क्रिटिकल थिंकिंग, गंभीर रूप से सोचने के सोचने के लिए कहे तब भी होता है क्रिटिकल थिंकिंग। तो कहता है निम्न में से कौन सा प्रश्न, नीचे चार प्रश्न दिए गए चारों ऑप्शंस में लिखा है गंभीर रूप से सोचने के लिए आमंत्रित करता है। मैंने आपको सिखाया था कि क्रिटिकल थिंकिंग गंभीर रूप से सोचने के लिए कौन से प्रश्न होने चाहिए, ओपन एंडेड होने चाहिए। ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड क्या होता है, क्लोज एंडेड का मतलब होता है जिसके आंसर आप एक शब्द में दे सकते हैं, एक वाक्य में दे सकते हैं, वो क्या होते हैं, क्लोज एंडेड प्रश्न होते हैं। हाँ ना में जिनका जवाब दे सकते हैं क्लोज एंडेड होते हैं, सही गलत में जवाब दे सकते हैं क्लोज एंडेड होते हैं। लेकिन वही ऐसा कोई प्रश्न जो जैसे ऐसे टाइप है, इस टाइप के जो प्रश्न होते हैं वो कैसे होते हैं, ओपन एंडेड होते हैं, इनका उत्तर आप हाँ या नहीं में नहीं दे सकते हैं। तो पहला देखते हैं, क्या आप इस उत्तर के बारे में जानते हो, तो आप कहोगे हाँ या नहीं, यानी ये कैसा है, ये क्लोज एंडेड प्रश्न है और यहाँ पर क्रिटिकल थिंकिंग नहीं लगेगी।
सही जवाब क्या है तो आप क्या करोगे, एक एक उसमें जवाब दोगे। सही जवाब क्या है तो एक वाक्य में दोगे, ये ही कैसा है, क्लोज एंडेड है। जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं कैसे होते हैं, क्लोज एंडेड होते हैं। चार ऑप्शन है, चार में से एक ही सही है। तीसरा, क्या आप इसी तरह इसी तरह की स्थिति के बारे में सोच सकते हैं? ये भी थोड़ा सा ठीक है, कम सही है। लिखा विभिन्न तरीकों से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं, सबसे बेस्ट यही है। भाई क्रिटिकल थिंकिंग या गंभीर रूप से सोचने या आलोचनात्मक थिंकिंग का मतलब होता है कि एक समस्या को या एक क्वेश्चन को एक से अधिक तरीकों से, अलग-अलग तरीकों से सॉल्व करना सीखना, उसको हम कहते हैं गंभीर चिंतन या क्रिटिकल थिंकिंग या आलोचनात्मक थिंकिंग। आलोचना का मतलब होता है एक ही बात के विभिन्न एस्पेक्ट्स को सोचना और उस पर विचार करना। समस्या एक है, उसके उसको सॉल्व करने के दस तरीके निकालना, इसे ही कहते हैं हम क्रिटिकल थिंकिंग। और यही होता है ओपन एंडेड प्रश्न। तो ये है भैया अपना कौन सा, आप कहोगे ओपन एंडेड क्वेश्चन है, इसीलिए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओपन एंडेड का मतलब होता है कि आप इसके बहुत सारे आंसर दे सकते हो और बाकी सारे के सारे क्या हैं, गलत हैं। तो वही कह रहा था, गंभीर रूप से सोचने के लिए आमंत्रित करता है या उकसाता है तो कौन, कि विभिन्न तरीकों से हम इसे कैसे हल कर सकते हैं। तो इसकी कोई सीमा थोड़ी ना है, एक दो चार दस बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। आई होप आपको समझ में जरूर आया होगा। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लग रहा है तो सभी से गुजारिश है कि सेशन को शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें, दबा के शेयर करिए, लाइक करिए। आप अगर ऐसा करेंगे तो मोटिवेशन हमको भी मिलेगा और हम काम बराबर करने के लिए प्रोत्साहित होते रहेंगे। चलते हैं छठवें नंबर पर। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रगतिशील शिक्षा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? कौन सा विकल्प? प्रगतिशील शिक्षा यानी प्रोग्रेसिव एजुकेशन। कौन सी? तो लिख लेते हैं, यानी कि बात कर रहा है प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव एजुकेशन की, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, प्रोग्रेसिव एजुकेशन की बात करता है, ये क्या चीज है? देखो प्रोग्रेसिव एजुकेशन सबसे पहली बात जो जोर देती है वो देती है डूइंग पर, यानी लर्निंग बाय डूइंग माने करके सीखना पर। देखो यहाँ पर ये देखो करके सीखना कहाँ है, तो एक नंबर पर है। बाकी क्या लिखा है, नियमित इकाई परीक्षण और रैंकिंग। रैंकिंग जहाँ आ जाए वो है गलत, रैंकिंग नहीं करनी हमको, किसी को भी क्रम में नहीं करना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये हमको नहीं करनी है। लिखा है व्यक्तिगत, अभी देखो इंडी क्या आ गया, व्यक्तिगत आ गया, जबकि याद रखिएगा जो प्रगतिशील शिक्षा है ये व्यक्तिगत अधिगम की बात नहीं करता है, ये समूह में रह करके अधिगम की बात करता है। आप एक एक बच्चे को नहीं पढ़ाएंगे। क्षमता समूह बनाना, क्षमता समूह का मतलब होता है होशियार को अलग करना, कमजोर को अलग करना, ये तो करना ही नहीं, ये तो प्रोग्रेसिव कहाँ से हो गई बताइए मुझे।
परियोजना विधि फिर लिखा है क्षमता समूह बनाना, फिर से ये हो गया गलत, ये तो नहीं है। और ये इसमें देखो क्या है, नियमित इकाई परीक्षण, अरे परीक्षण नहीं बनाने हैं भैया, नियमित कुछ नहीं, यही सीख सही है, करके सीखना पहली बात। परियोजना विधि जिसको दिया था किसने, तो आप कहोगे जिसको दिया था किल पैट्रिक महोदय ने, किल पैट्रिक महोदय ने दिया था। और परियोजना विधि में क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे जो है एक ही प्रोजेक्ट को एक साथ मिल करके करते हैं और सहयोग से सीखना माने बहुत सारे बच्चे एक साथ मिलकर सीखते हैं। याद देखना, जो प्रोग्रेसिव एजुकेशन है वो कहती है कि बच्चे अपने द्वारा खुद करके सीखें, खोज के द्वारा सीखें, अन्वेषण के द्वारा सीखें, सहयोग से सीखें और परियोजना मेथड से, यानी बहुत सारे बच्चे एक ही प्रोजेक्ट कर जब सीखेंगे तो उनमें उनके अंदर क्या आएगा, सामाजिकता विकसित होगी, उनके अंदर कोऑपरेशन आएगा, तो बहुत सारी चीज़ें उनके अंदर डेवलप होंगी। ये बात करती है कौन, आप कहेंगे प्रगतिशील शिक्षा। आई होप आपको समझ में आया होगा। जब भी कभी प्रोग्रेसिव लर्निंग की बात आए तो लर्निंग बाय डूइंग यानी करके सीखना और सहयोग से सीखना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, आई होप आपको समझ में ज़रूर आया होगा। सातवें नंबर पर बात करते हैं। लिखा है प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में कौन सा गलत कथन है, कौन सा कौन सा कथन बताता है गलत नहीं। प्रगतिशील शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताता है कि शिक्षा स्वयं ही शिक्षा स्वयं ही जीवन है, एजुकेशन is life या एजुकेशन it's it's a life, शिक्षा स्वयं ही जीवन है। बताना। पहले लिखा है स्कूली स्कूल शिक्षा को यथासंभव लंबे समय तक जारी रखना चाहिए। ये ये कैसे जीवन हो गया, मतलब स्कूल में ही जीवन भर बने रहिए, गलत बात। स्कूलों की आवश्यकता नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत है। स्कूलों की आवश्यकता पूरे के पूरे जीवन भर रहेगी। बच्चे अपने जीवन के अनुभवों से, मतलब बच्चा बच्चे को स्कूल मत जाने दीजिए और वो अपने आप से घर में बैठ कैसे सीख जाएगा भाई। जब जाएगा टीचर ही तो बताएगा कि अपने जीवन के अनुभव क्या होते हैं, कैसे सीखना होता है, जीवन क्या है। जब उसको इसी के बारे में पता नहीं है, उसको क्या करना यही नहीं पता है, तो क्या ही सीखेगा वो। शिक्षा जीवन, इसका मतलब ये थोड़ी ना कि स्कूलों की ज़रूरत नहीं है। स्कूलों में सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबिंबित करें, ये ठीक ठाक है। कह रहा है कि स्कूल में जब बच्चा जाता है तो जो शिक्षक होता है वो उसको समाज का आईना दिखाता है, सामाजिक दुनिया के बारे में बताता है, प्राकृतिक दुनिया के बारे में प्रतिबिंबित करता है, मतलब वो जैसी है उसको वैसा दिखाने की कोशिश करता है। तब बच्चा खुद के अनुभवों से सीखता है और तभी कहता है स्वच्छ शिक्षा स्वयं ही जीवन। ये बात ठीक है। जीवन सच्चा शिक्षक है, गलत बात है। मतलब बच्चे को कहीं आप मत भेजो, स्कूल मत भेजो, ऐसी बात सही नहीं है। जीवन सच्चा शिक्षक है। अरे बच्चे को पहले ये तो पता करवाओ कि जीवन है क्या, हमारा अस्तित्व क्या है, तब तो वो सीखेगा कि ऐसे ही सीख जाएगा, है ना। तो ये वाला सही हो जाएगा कि सामाजिक शिक्षा सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को क्या करे, प्रतिबिंबित करे, उसको रिफ्लेक्ट करेगा, तब है तो तभी तो बच्चा जान पाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। आ जाते हैं चौथा नंबर। चौथे नंबर में क्या है, कोहलबर्ग साहब हैं। कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे माना जाता है? कोहलबर्ग आप जानते हैं, इन्होंने दिया है नैतिक विकास का सिद्धांत। क्या दिया है? आप कहोगे नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है किसने? कोहलबर्ग ने दिया है। इन्हीं के पास में एक हिंज नामक हुआ करता था, इन्हीं इन्हीं में इन्होंने एक हिंज नामक व्यक्ति की बातचीत की है जिसकी माँ बीमार होती है और फिर उसको मेडिकल स्टोर से दवा चुरानी पड़ती, जो कि दवा बड़ी महंगी होती है और जो हिंज होता है वो दवा अफोर्ड नहीं कर पाता है। उसकी पत्नी बीमार होती है, माँ मैं कह रहा हूँ सॉरी, उसकी पत्नी बीमार होती है। तो अब जब वो चुराता है तो उसके साथ में नैतिक दुविधा होती है। अगर वो नहीं चुराता तो उसकी बीबी मर जाती, और उसने चुराया है तो उसने जुर्म किया है, क्योंकि चोरी करना पाप है। अब इसके बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं। अगर हम उनकी जान के बारे में देखें, अगर उसकी पत्नी के बारे में देखें तो वो उसने ठीक किया है। अगर नहीं चुराता तो पत्नी मर जाती, तो उसने तो सही किया है। और वही अगर हम बात दूसरे के एस्पेक्ट में देखेंगे तो उसने गलत किया है। तो दोनों तीनों चारों बातें हैं, तो उन पर हम चर्चा करते हैं। अब देखते हैं कि नीचे क्या है। देखो लिखा हुआ उसके सिद्धांत ने संज्ञानात्मक परिपक्वता। अब देखो एक बात आपको बता दें, जो कोहलबर्ग थे ये देखो प्याजे ने केवल संज्ञानात्मक विकास का ही सिद्धांत नहीं दिया है, बल्कि प्याजे ने नैतिक विकास का भी सिद्धांत दिया है। तो ये जो कोहलबर्ग थे ये प्याजे के सिद्धांत से बड़ा प्रभावित थे। प्याजे के सिद्धांत से सिद्धांत से क्या हुआ करते थे, तो आप कह दो प्रभावित हुआ करते थे। तो ये बात कभी दिमाग से हटाना मत, क्योंकि जो कोहलबर्ग नामक व्यक्ति था, ये कोहलबर्ग नामक व्यक्ति प्याजे के सिद्धांत से बहुत ज्यादा प्रभावित है, चाहे वो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत हो और चाहे वो नैतिक विकास का सिद्धांत हो। ठीक, इन्होंने क्या दिया, इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है और इन्होंने ही बताया है नैतिक दुविधा के बारे में, नैतिक दुविधा क्या होती है। तो इनके सिद्धांत ने संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता परिपक्वता के बीच में एक सहयोग का समर्थन किया है। बड़ी सटीक बात है, क्योंकि प्याजे के सिद्धांत से प्रभावित हुआ करता था कौन, कोहलबर्ग। तो कोहलबर्ग ने ये कहा है कि अगर आप में नैतिक परिपक्वता है तब इसका मतलब है आप नैतिक रूप से पक्के हैं, आपको पता है। देखिए जो तर्क होते हैं वही आपकी डिसीजन मेकिंग करते हैं। आप और सिचुएशन अलग अलग होती है, जैसे कि हिंज की ही बात कर लें, अगर हिंज की, अगर हिंज के हम पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो उसने बहुत सही काम किया। क्यों? क्योंकि अगर वो दवा ना चुराता प्यारे भैया, तो आप खुद ही सोचो उसकी पत्नी का मरना तो तय था। तो एक हिसाब से उसने तो बड़ा सही काम किया है। क्यों? क्योंकि सिचुएशन तब वैसी थी कि उसको चुराना ही पड़ा था, तो उसके हिसाब से ठीक है। वही अगर अपने हिसाब से सोचें कि चोरी करना पाप है, तो चोरी करना अगर पाप है, उसने चुराया तो मतलब उसने गलती की है, तो क्या उसकी पत्नी को मरने दिया जाता? तो ऐसी बातें हैं। यानी याद रखिएगा कि संज्ञान भी लगाना बहुत जरूरी होता है नैतिकता के सामने। खैर ये बढ़िया है, लेकिन और सोच देख लेते हैं। इस सिद्धांत में विस्तृत परीक्षण क्रियाएं हैं, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं, कोई परीक्षण निरीक्षण यहाँ पर नहीं होता है। यह नैतिक तर्क और कार्यवाही के बीच में एक संबंध स्थापित करता है। ये जो तर्क है ये ठीक है, लेकिन ऊपर वाला इससे भी ज़्यादा ठीक है, ठीक है। और इसका विश्वास है कि बच्चे नैतिक दार्शनिक होते हैं, बिल्कुल गलत है, कोई दार्शनिक नहीं होते हैं बच्चे। नैतिक तर्क कार्यवाही यानी डिसीजन के मध्य संबंध स्थापित करता है, बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन जब ये वाला ऑप्शन आया होगा तो हम इसको ज़्यादा सही करेंगे, क्योंकि प्याजे के प्याजे ने क्या, क्या सिद्धांत दिया, संज्ञानात्मक सिद्धांत। तो ये संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच में एक सहयोग का समर्थन किया था किसने, तो कोहलबर्ग ने। तो ये ज़्यादा सही है। ये ना होता तब हम इसके साथ जाते, लेकिन चूंकि वो है तो हम उसी के साथ में जाएंगे, ठीक है, याद रखिएगा। आगे आ जाइए, नौ नंबर की अगर बात करें तो नौ नंबर लिखा हुआ है निकटवर्ती विकास का क्षेत्र होता है, जिसको आप कहते हो जेड पी डी, माने जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। क्या? Zone of proximal, zone of proximal development, ठीक है, जिसको कहते हैं जेड पी डी। ये होता है विकास का निकटस्थ क्षेत्र, माने जहां विकास होने की अत्यधिक संभावना होती है, ठीक है। तो ये संदर्भित क्या करता है, उस चरण को जब विकास अधिकतम, जब अधिकतम विकास संभव है। बात ठीक है, लेकिन नीचे भी हम पढ़ेंगे। उस विकासात्मक चरण को जब बच्चा सीखने की पूरी जिम्मेदारी लेता है, बच्चा सीखने की पूरी जिम्मेदारी कभी नहीं लेता है, और लेगा भी तो उसको सहायता की जरूरत जरूर होती है। एक संदर्भ को जिसे बच्चे, बच्चे सहयोग के रूप में सहयोग के सही स्तर के साथ कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं, ठीक बात है। थोड़ा उस सीखने के बिंदु को जब सहयोग आपस वापस, अरे सहयोग वापस नहीं लिया जाता है, सहयोग करना पड़ेगा। जेड पी डी कहता है कि वह क्षेत्र जहां विकास होने की अत्यधिक संभावना होती है। देखा, एक संदर्भ को जिसमें बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ कोई कार्य लगभग स्वयं करते हैं।
तो ये वाला इसलिए सही है क्योंकि याद रखिएगा जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट ये होता है या जेडपीडी ये होता है। मान लीजिए कोई आप एक काम कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आप मैथ का एक सवाल है, बच्चा मैथमेटिक्स का कोई एक, ध्यान से सुनना, बच्चा मैथमेटिक्स का एक कोई सवाल लगा रहा है, वो ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus two A B और प्लस अब उसको बी स्क्वायर अगर याद आ जाए तो वो ए, ए एक मिनट एक मिनट रुकिएगा। तो प्यारे भैया अगर उसको ये चीज़ याद आ जाए कि ये यहाँ तक कैसे आना है तो याद रखो तो वो क्या करेगा, तो वो x प्लस थ्री वाई का होल स्क्वायर को सॉल्व कर ले। अब वो सिर्फ यहाँ पर फंसा हुआ है, यानी बड़ी ही माइन्यूट उसके पास में क्या है, उसको बहुत ही थो, थोड़े से सहयोग की जरूरत है। अगर ये थोड़ा सा सहयोग यानी अगर कोई बी स्क्वायर बता दे तो बच्चा क्या करे, बच्चे के पूरे का पूरा प्रश्न सॉल्व कर ले। वही लिखा है एक संदर्भ, ये क्या है, एक संदर्भ है जिसमें बच्चे के सही स्तर के साथ, बच्चे सहयोग के सही स्तर के साथ में कोई कार्य लगभग स्वयं कर सकते हैं। यानी अगर कोई यहाँ पर उसको बी स्क्वायर बताने वाला मिल जाए तो लगभग लगभग काम वो खुद ही तो समाप्त कर लेगा, वो स्वयं ही तो कर लेगा। यही है जेडपीडी। और जेडपीडी जो होता है यही होता है कि बच्चे को जरा से सपोर्ट की जरूरत होती है। अगर आपने जरा सा सपोर्ट दे दिया तो बच्चा लगभग लगभग काम अपने मन से निपटा जाएगा। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से सही क्या हो जाएगा, या आप कह दें कि आंसर की के हिसाब से क्या सही है, तो आप कहोगे यहाँ पर तीसरा नंबर क्या है, बिल्कुल सही है। ये सही होता उस चरण को जब अधिकतम विकास संभव है, ये सही होता। अगर ये ना दिया होता, ये ज्यादा सटीक है जेडपीडी के हिसाब से, ठीक है। तो आप कहोगे ठीक बात है। आगे आ जाइए, देखिए आप बस डिस्कशन में बने रहना, डिस्कशन बहुत ही क्वालिटीदार होने वाला है और आपको सब समझ में आएगा। दसवां नंबर देखो, लिखा है उभयलिंगी व्यक्तित्व क्या होता है। उभयलिंगी मतलब ऐसा व्यक्तित्व जिसमें स्त्री के भी गुण पाए जाएं और पुरुष के भी गुण पाए जाएं, लेकिन दोनों में क्या हो, आप कहोगे दोनों में समायोजन हो। जब ममता दिखानी हो तो ममता दिखाए और जब सख्त होना हो सख्त हो जाए। स्त्री के लक्षणों वाले पुरुष को नहीं, ऐसा नहीं होता, उनको हिजड़ा कहा जाता है, ये उभयलिंगी नहीं होते हैं, ठीक है। ये स्त्री के लक्षणों वाला पुरुष, पहली बात तो ऐसा कुछ होता नहीं है, ठीक है। दूसरा नंबर क्या है, में आमतौर पर माने गए मर्दाना और स्त्री गुणों का समायोजन होता है, ये बात बिल्कुल सही है। अगर आपसे कभी उभयलिंगी पूछे तो उभयलिंगी में आप क्या कहोगे, आमतौर पर माने गए मर्दाना और स्त्री के गुणों का समायोजन हो, मतलब मर्दों मर्दों के भी उसमें लक्षण होने चाहिए, यानी पुरुष के भी, मेल के भी लक्षण हो, और याद रखिएगा उसमें फीमेल के भी लक्षण होने चाहिए। और वो दूसरी बात, दोनों में क्या हो, समायोजन हो, डिसबैलेंस ना हो। ये ना हो कि मर्द के ज़्यादा हैं या स्त्री के ज़्यादा हैं, डिसबैलेंस ना हो, दोनों में क्या हो, समायोजन हो, बैलेंसिंग होनी चाहिए।
ये दृढ़ और अहंकारी गलत बात है, ऐसी कोई बात नहीं होती है। समाज में प्रति रूढ़िवादी लिंग भूमिकाओं ऐसा नहीं होता है। जेंडर बायस या जेंडर स्टीरियोटाइपिकल ये नहीं होते हैं, ठीक है। तो उभयलिंगी व्यक्तित्व क्या होता है, जिसमें मर्दाना यानी मेल के और स्त्री के गुणों को क्या हो, याद रखिएगा समायोजन बहुत जरूरी है, समायोजन हो, उसे उभयलिंगी व्यक्तित्व कहते हैं। आगे आ जाओ, फिर लिखा हुआ है ग्यारहवें नंबर में लिखा हुआ है, ग्यारह नंबर, बच्चे फिल इन the blanks को छोड़कर अन्य सभी प्रकार लिंग भूमिकाएं ग्रहण करते हैं। बच्चे किसको छोड़ देते हैं और बाकी में लिंग भूमिकाएं ग्रहण करते हैं? मीडिया, समाजीकरण, संस्कृति, ठीक है। ट्यूशन ये जो है ये यहाँ पर लिंग भूमिका नहीं होती है। भाई देखो मीडिया में क्या होता है, मीडिया में मेल और फीमेल की जम के बातें होती हैं। समाजी समाज में तो मान लो एक रोल ही है कि स्त्री है तो खाना बनाएगी और पुरुष है तो पैसे कमाएगा। संस्कृति में भी ऐसी बातें बनी रही हैं। परंतु अगर बात करते हैं हम ट्यूशन की, तो ट्यूशन में ऐसी कोई भी बातचीत नहीं होती है। ट्यूशन का मतलब होता है बच्चों को पढ़ाना, तो बच्चों को पढ़ाने से लेकर के ऐसी कोई भूमिकाएं सेट नहीं होती हैं, ठीक है। तो भूमिकाएं ग्रहण करते हैं, तो ट्यूशन को छोड़ करके बाकी सब में क्या है, लिंग से संबंधित भूमिकाएं बच्चे ग्रहण करते हैं, ठीक है। तो बड़ी सरल सी बात है, आगे आ जाओ। बारहवां नंबर देखो लिखा हुआ है, मानकीकृत परीक्षणों की आलोचनाओं में से एक यह है। मानकीकृत परीक्षणों की आलोचनाओं, मानकी मतलब standardised test, standard standard test, ठीक है। तो इसमें क्या है, स्टैंडर्ड टेस्ट जो होता है उसकी आलोचनाओं में से एक यह है कि आलोचना का मतलब होता है उसका क्रिटिक लिखना है, उसकी कमियां क्या होती हैं इसके बारे में हमको यहाँ पर बताना है। लिखा है वे मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं इसलिए पक्षपाती होते हैं। तो क्रिटिक लिखना है, उसकी भाषा को समझना मुश्किल है, ये क्रिटिक नहीं है, उसका भाषा को समझना सरल होता है। बड़ी आ, लिखा है कि निम्न में से मानकीकृत परीक्षणों की आलोचनाओं में से एक है कि परीक्षण बड़ी आबादी पर लागू नहीं किए जा सकते हैं। अरे बड़ी प-, ये देखो ये सब के सब गलत लिखे हैं, क्रिटिक नहीं है। परीक्षण बड़ी आबादी पर लागू नहीं है, अरे बड़ी आबादी पर ही तो लागू करने के लिए परीक्षण बनाए जाते हैं, समझे। उनकी भाषा समझना मुश्किल नहीं, आसान होता है। वे मुख्य धारा की संस्कृति के प्रतिनिधित्व करते हैं इसलिए पक्षपाती होते हैं, ऐसी बात नहीं है। क्रिटिक क्या है, वे बच्चा वो वह बच्चे की क्षमता की स्पष्ट तस्वीर नहीं देते, वह बच्चे की क्षमता की स्पष्ट जो है तस्वीर नहीं देते हैं। हमको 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 क्रिटिक लिखना है। एक बार फिर से जरा सा इस क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं। मानकीकृत परीक्षणों की आलोचनाओं में से यह है कि, मतलब इसकी आलोचना क्या है, वे मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसलिए यही उदाहरण बिल्कुल सही है। क्यों?
मुख्य धारा की संस्कृति का मतलब ये क्या है कि जन्म जन्मांतर से यही होता आ रहा है कि एक पेपर बना के दिया जाता है और उस पेपर को सभी बच्चों से दिलवाया जाता है। जितना जिसका स्कोर हुआ उसी के आधार पर क्या होता है, तो उसी के आधार पर फर्स्ट सेकंड थर्ड बता दिया जाता है। तो ये तो क्या है, मुख्य संस्कृति चली आ रही है, मतलब यही बराबर प्रथा चली आ रही है, इसलिए पक्षपाती भी तो कभी कभी हो जाते हैं। इनकी भाषा को समझना मुश्किल है, ऐसी कोई बात नहीं है, तो ये भी, ये तो क्रिटिक है ही नहीं। बड़ी आबादी पर लागू नहीं, नहीं लागू किए जा सकती, ये भी क्रिटिक नहीं है। ये बच्चे की क्षमता की स्पष्ट तस्वीर नहीं देते, देते हैं भाई। अगर बच्चे के सौ नंबर आए, सौ में से तीस नंबर आए तो तीस नंबर तो स्पष्ट तस्वीर देंगे ही देंगे। तो क्रिटिक क्या है, आप कहोगे इनको खराब क्यों कहा जाता है? इस आधार पर खराब कहा जाता है क्योंकि ये क्या है, जन्म जन्मांतर से चले, एक एक कल्चरल टाइप का है, आप कह सकते हैं एक ये जैसे शुरुआत से होता रहा है इसी प्रकार का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसीलिए ये इनकी एक आलोचना है। आलोचना का मतलब होता है ये एक कमी है, क्योंकि इनमें कोई भी नयापन नहीं आया है। जैसे पुरानी संस्कृति से हम लोग पेपर देते आ रहे हैं, आज भी ये उसी को क्या करते हैं, आप कहेंगे फॉलो करते हैं, ठीक है। और बाकी ये तीनों चीज़ें क्या है, समझना मुश्किल है? नहीं, मुश्किल नहीं है, आसान है। तो ये गलत लिखा हुआ है, ये आलोचना नहीं है। आबादी पर लागू नहीं होते, लागू होते हैं, भी आलोचना नहीं है। बच्चे की तस्वीर नहीं देते हैं, देते हैं, तो ये भी आलोचना है। आलोचना क्या है, केवल ये आलोचना का मतलब होता है किस बात पर ये फेल हो गए हैं, बस इतनी सी बात है, ठीक है। आगे आ जाओ, तेरहवें नंबर में लिखा हुआ है, एक मिनट जरा रुकिएगा, हाँ देखिए तेरहवें नंबर पर प्यारे बच्चे लिखा हुआ है कि एका एकाधिक बुद्धिमानी का सिद्धांत किसने दिया था। एक बार इंग्लिश में देखेंगे कि ये वैसे क्या लिखा हुआ है, इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है। एक मिनट, एक minute, the theory of multiple intelligence. अब ठीक है, कभी कभी क्या होता है कुछ चीज़ें प्यारे बच्चे इंग्लिश में ही सही से समझ में आती हैं। एकाधिक का मतलब होता है एक से अधिक, एकाधिक का मतलब एक धन अधिक, और दीर्घ संधि से दोनों जुड़े हुए हैं तो लिखा हुआ है मल्टीपल। क्या लिखा हुआ है? मल्टीपल, यानी एक से अधिक, मल्टीपल। तो एकाधिक बुद्धिमानी का सिद्धांत यानी मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी कहता है कि क्या कहता है, ध्यान से देखना। बुद्धि बहुत तेज, बुद्धि बहुत तेज से बढ़ाई जा सकती है, बिल्कुल गलत बात है, ऐसा नहीं होता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जैसे जैसे परिपक्वता आती है, वैसे वैसे बुद्धि आती है। कोई चैनल तो है नहीं कि बढ़ाया और वॉल्यूम तेज कर दिया, नहीं, बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है, ये थोड़ी सी ठीक बात है। पेपर पेंसिल परीक्षण सहायक नहीं है, ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल सहायक है और आज भी लिए जाते हैं। प्रभावी अध्यापन के द्वारा बुद्धि बढ़ाई जा सकती है, तो ये कौन सी बात हुई भाई, ये भी गलत बात नहीं। बुद्धि को प्रभावी अध्यापन है उससे बढ़ाया नहीं जा सकता है। कुल मिला के बुद्धि जो है वो जेनेटिक ज़्यादा होती है कि अगर कोई किसी के जीन्स में, अगर ऐसे जीन्स किसी के अंदर हैं जो बहुत ज़्यादा कुशाग्र बुद्धि वाले व्यक्ति के जीन है या उसके पिता या माता बहुत कुशाग्र बुद्धि के रहे हैं। तो अब मेन आप ये समझो कि जो मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी ये ये सब कुछ नहीं कहती है, वो सिर्फ यही कहती है कि बुद्धि के तमाम प्रकार, मल्टीपल माने बहुत सारे, कैसे बहुत सारे। तो एकाधिक बुद्धि सिद्धांत कहता है कि बुद्धि एक प्रकार की नहीं होती बल्कि बुद्धि बहुत सारे प्रकार की होती है। तो इन पर हमको चर्चा करनी ही नहीं है। अगर करनी बुद्धि तेजी से, क्या आप बताओ तेजी से बढ़ाई जा सकती है क्या? कौन सा ऐसा चूरन बना है जो खिलाएंगे बच्चे की बुद्धि तेजी से बढ़ जाएगी? नहीं। पेपर पेंसिल पर सहायक नहीं होते हैं। अरे आज भी तो हम तुम स्कूल में पेपर पेंसिल टेस्ट ही तो दे रहे हैं, जो लिखने जाते हो कॉपी मिलती है वो पेपर पेंसिल टेस्ट भी है। और कहते हैं प्रभावी अध्यापन से बुद्धि बढ़ाई जा सकती है। अरे प्रभावी अध्यापन से बुद्धि बढ़ाई जा सकती है, लेकिन इतनी जल्दी नहीं बढ़ाई जा सकती है। बुद्धि के भी एक दायरे होते हैं कि यहीं तक आप बुद्धिमान हो सकते हैं, क्योंकि आपके जीन में यहीं तक की बुद्धिमानी है, बात खत्म हो गई। और अगर एकाधिक की बात करें तो एकाधिक केवल एक बात की की जो है वकालत करती है कि बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है, म्यूजिकल बुद्धि, संगीतात्मक बुद्धि, नृत्य वाली बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, मैकेनिकल, तो अलग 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 टाइप की होती है। तो इसकी बड़ा इसकी जब वो इजाज़त दे रहा है तो आप याद रखिएगा, आप इस पर फोकस करेंगे कि बुद्धि एक से अधिक प्रकार की हो सकती है। यही कहता है मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी। बड़ी सिंपल सी बात है। आगे आ जाओ, एक मिनट इसको छोटा करेंगे जो कि प्रश्न थोड़ा सा बड़ा है। देखो चौदह नंबर की अगर हम बात करते हैं प्यारे भैया, चौदह नंबर की बात करेंगे। चौदह नंबर में लिखा हुआ है कि शिक्षक, लिखा हुआ है शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन, शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सी, और सीखने के मूल्यांकन दोनों का प्रयोग करता है। सीखने के लिए यानी होता है असेसमेंट, देखो होता है असेसमेंट फॉर लर्निंग, और लिखा है सीखने के मूल्यांकन का प्रयोग मतलब assessment of learning, assessment for learning और असेसमेंट ऑफ लर्निंग। मैंने आपको असेसमेंट हालांकि पढ़ाया नहीं, लेकिन दिमाग लगाना। असेसमेंट फॉर लर्निंग और असेसमेंट ऑफ लर्निंग, सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने के मूल्यांकन माने मूल्यांकन माने असेसमेंट के लिए माने फॉर और सीखने माने लर्निंग। तो असेसमेंट फॉर लर्निंग और असेसमेंट ऑफ लर्निंग दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। तो इसका जो आंसर ऑप्शन है कौन सा सही हो जाएगा? देखो जब भी कभी आपके सामने आ जाए, अब देखो ये जो क्वेश्चन है वो इंग्लिश में ज़्यादा समझ में आएगा, लेकिन फिर भी आप हिंदी में समझने की कोशिश करो। सीखने के लिए मूल्यांकन माने कोई भी बच्चा सीख रहा है तो उसके के लिए जब आप मूल्यांकन करोगे तो वो क्या कर रहा होगा, तो आप कहोगे प्रगति कर रहा होगा। भाई कोई भी बच्चा है जो सीख रहा है निरंतर, आप सीखने के लिए मूल्यांकन कर रहे हो कि बच्चा कितना सीख रहा है, तो आप उसकी प्रगति ही तो देख रहे हो कि कल ये प्रश्न आता था आज ये भी आने लगा, कल यहाँ पर इसका आईक्यू इतना था आज इतना हो गया, या कल इसको ये चीज आती थी और नहीं आती थी आज इसको आने लगी, मतलब कितनी प्रगति कर गया है।
और सीखने का मूल्यांकन या सीखने के मूल्यांकन का मतलब होता है कि इसने साल भर सीखा और अब ये देखना है कि ये कितना सीख पाया। भाई सीखने के लिए मूल्यांकन में आप जब वो सीख रहा है तो उसका रोज आप असेसमेंट कर रहे हो, रोज आप उसका मूल्यांकन कर रहे हो और ये देख रहे हो कि कल से आज कितना बेहतर हुआ है, यानी आप उसकी प्रगति को चेक कर रहे हो, ठीक। और सीखने के मूल्यांकन माने वो कितना सीख चुका है, इसका मूल्यांकन आप साल के लास्ट में करते हो, वो कैसे करते हो? उपलब्धि से कि कितने नंबर लेकर के आया है, समझ गए। तो बस यही वाला सही है, बाकी सब ऊट पटांग लिखे हैं। सीखने, बच्चे के सीखने की जरूरतों, अरे जरूरतों से कोई लेना देना नहीं है। आवधिक अंतरालों पर बच्चे के प्रदर्शन का आकलन, अरे अंतराल ज्यादा नहीं करना है, रोज का रोज देखना है और उसके प्रदर्शन को प्रमाणित, गलत बात। बच्चों के प्रगति की निगरानी करने और उनके सीखने के अंतराल को भरने के लिए उचित लक्ष्य निर्धारण करना नहीं। देखो यहाँ पर मान लीजिए बच्चों की प्रगति दी है, माने फार का तो दिया गया है कि सीखने के लिए मूल्यांकन का तो दे दिया गया, लेकिन सीखने के मूल्यांकन के लिए कहीं भी देखो उपलब्धि शब्द लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है। यहाँ भी वही है कि अवधि में बच्चों के प्रदर्शन का आकलन करने के लिए और उनके प्रदर्शन को प्रमाणित, तो यहाँ पर दोनों बातें के लिए के वाली हैं सीखने के लिए, तो दोनों तो होना चाहिए। पहले क्या कहता है, सीखने के मूल्यांकन माने बच्चे की प्रगति और सीखने के मूल्यांकन माने उसकी उपलब्धि स्तर को जानने में इसका प्रयोग किया जाता है। मुझे लगता है आपको अब यहाँ पर समझ में आया होगा, इससे बेहतर व्याख्या मुझे नहीं लगता कोई करेगा, और भैया मेरे से तो इतना ही हो सकता है, आप ये कहेंगे, ठीक है, याद रखिएगा इन बातों को जरा सा, समझ रहे हैं ना आप मेरी बात को। एक मिनट रुकिएगा, काम नहीं कर रहा है यार ये तो, अच्छा भाई हो गया, मैं फुल स्क्रीन करने की उसमें था, ठीक है। चलो बात समझ में आ गई यहाँ तक, आप कहेंगे बिल्कुल समझ में आ गई है। पंद्रह नंबर की बात करते हैं, एक मिनट रुक जाएंगे, मैं अपने जो जो अप्लाइंसेज है उनको ज़रा ऊपर उठा के रख लेता हूँ। चलिए, यहाँ पर बहुत सारा सिस्टम जो लगा होता है उसको उठा के फिर अपडेट करना पड़ता है, क्योंकि टेबल जो है वो मेरी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी है, क्योंकि अभी जो जब मैं जब भी मैं कभी अपने घर से ये सब करते हैं, हम अपने घर से करते हैं तो हमारे पास बहुत बड़ा सिस्टम नहीं होता है, तो इसलिए इसको फिर हमें मैनेज करना पड़ता है। इसलिए थोड़ी सी आपको कभी असुविधा हो तो उसके लिए हमें बहुत ही तहे दिल से आपसे माफ़ी चाहेंगे। आप आप हमारे हैं, हम आपके हैं, तो आप जो है थोड़ा सा ये मेरे ऊपर कृपा करते रहिएगा, क्योंकि जब यहाँ से करना होता है, स्टूडियो जाना होता है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर यहाँ से करना है तो थोड़ी सी असुविधा हो सकती है, इसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे। खैर पंद्रह नंबर की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, सतत का मतलब होता है कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस, और व्यापक का मतलब होता है कि मतलब विस्तृत, कंटिन्यूअस एंड, देखो लिखा भी होगा यहाँ पर, अगर हम एक नज़र डालें, लिखा है कंटिन्यूअस, एक मिनट अरे भाई, कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव, ये देखो लिखा हुआ है, आप सभी देखो, ये देखो लिखा हुआ है आपका कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशन, माने सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। अब देखो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का भैया अर्थ क्या है, इससे हमारे आशय क्या है, ध्यान से देखो। निम्न में से कौन सा सतत और मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? संबंधित, इसे भारत के शिक्षा के अधिकार अधिनियम द्वारा अनिवार्य किया गया था, बिल्कुल सही बात है। जब आरटीई, आरटीई 2009 लागू किया गया था तभी से इसको अनिवार्य किया गया था कि किसी भी बच्चे की जो आप उपलब्धि है उसको एक दिन में या फाइनल पेपर में देखकर आप उसको ये नहीं करेंगे। ये नहीं है कि अर्धवार्षिक परीक्षा लो फिर वार्षिक परीक्षा लो, हाफ ईयरली ईयरली लेके आपने बच्चे को बता दिया कि कमजोर है कि होशियार, ऐसा नहीं होगा। यह एक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग है, बिल्कुल सही बात है। यह विभिन्न शिक्षा क्षेत्रों में बच्चों की उपलब्धियों पर केंद्रित है, बस यही गलत है। यह बच्चे को धीमे, खराब या बुद्धिमान होने के रूप में चिन्हित करने में उपयोगी होता है। ये देखो उपयोगी नहीं होता, बस इसी बात, यही बात यहाँ पर गलत हो गई है, ये वाली गलत है। जब आप खुद ही सोचिए, जब सतत यानी कंटिन्यूअस और व्यापक है और ऊपर से आरटीई जो 2009 था इसके द्वारा इसको लाया गया था या आप कहें अनिवार्य बनाया गया था, तो आप खुद ही बताइए कि आरटीई 2009 क्या कभी इस बात की वकालत कर सकता है कि बच्चे धीमे, खराब एवं बुद्धिमान के रूप में चिन्हित करो, उनको वर्गीकृत करो, क्या कभी ऐसा हो सकता है? मैंने आपको बार-बार एक बात बताई है कि प्यारे बच्चे हमेशा जीवन में याद रखना, जब भी कभी CDP पढ़ना, कभी भी बच्चे को वर्गीकृत नहीं किया जा सकता, नहीं किया जाता। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये कानूनन जुर्म होता है, ऐसा आपको कदापि भी नहीं करना है। बच्चे सब एक जैसे होते हैं, उनमें इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, कोई तेज सीखता है तो कोई धीमी गति से सीखता है, सीखते सभी हैं, ठीक है। तो यही बात अलग गलत है कि इसी ये संबंधित नहीं है, बाकी सब संबंधित हैं, कैसा भी आंसर हो सब संबंधित, लेकिन सही कौन सा है चौथा नंबर, क्योंकि यहाँ पर नहीं पूछ रहा था तो हमने नहीं बता दिया है। कभी भी बच्चे को वर्गीकृत मत करिएगा। सोलह नंबर में आ जाते हैं।
बच्चे में प्रभाव प्रतिभाशालिता माने आप कह सकते हैं कि जो प्रतिभाशालिता गिफ्टेडनेस होती है फिल इन the blanks के कारण हो सकती है। आनुवंशिकता और वातावरण के बीच अंतःक्रिया के कारण, बिल्कुल ठीक बात है। एक समृद्ध एवं एक संसाधन समृद्ध ऐसा नहीं है भाई। संसाधन समृद्ध का मतलब ये होता है कि समस्त व्यवस्थाएं बच्चे के इर्द गिर्द आपने व्यवस्थित कर दी, आपको उसको जिन पुस्तकों की जरूरत है दे दिया। ऐसा नहीं होता, अगर ऐसा होता तो देश की आधा से ज़्यादा आज जो आबादी है वो आज होशियार होती। क्यों? क्योंकि लोग अपने खेत बेच बेच के या अपनी प्रॉपर्टी बेच बेच के, कौन नहीं चाहता है कि उसका बच्चा वृद्धि करे ना करे, कौन नहीं चाहता है आप बताइए, कौन नहीं चाहता है कि उसका बच्चा आईएएस ना बन जाए? अगर ऐसा होने लगता तो आपके और हमारे सबके माता पिता अपने अपने अपनी प्रॉपर्टी को बेच करके सारे संसाधन हमारे तुम्हारे इर्द गिर्द जमा कर देते। क्यों? क्योंकि उससे आप आप और हम प्रतिभाशाली हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता है। माता पिता किसी बच्चे के सफल है, जरूरी नहीं कि बच्चा सफल ही हो जाए, जरूरी ऐसा नहीं है। एक अनुशासित दिनचर्या, आप बच्चे को दिन भर डंडा लेके पीछे पड़े हुए हैं, ये भी बिल्कुल गलत बात है। तो पहला नंबर सही हो जाएगा कि आनुवंशिकता और वातावरण। प्रतिभाशालिता, एक तो बच्चा, एक तो बच्चे के माता पिता बहुत ज़्यादा जीनियस थे, और दूसरी बात है कि उसको वातावरण ऐसा मिल गया कि बच्चा अंतःक्रिया, जैसे ही जब बच्चा जो है सीखने के लिए मजबूर हुआ, सीखा और प्रतिभाशाली हो गया, तो दोनों के बीच अगर अन्योन्य क्रिया हो जाती है, परस्पर अंतःक्रिया हो जाती है, तो यहाँ पर बच्चे की मेहनत सब रंग लाती है और वो कैसा होता है, प्रतिभाशाली हो जाता है। तो ये एक बड़ी सिंपल सी बात है कि कोई भी चीज़ है तो वो दोनों के इंटरेक्शन से ही आएगी, अंतःक्रिया से ही आएगी। आगे आ जाओ, सत्रह नंबर में देखो, सत्रह नंबर लिखा हुआ है, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों आने वाले बच्चों को कक्षा के माहौल की आवश्यकता होती है जो उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है। ठीक है, बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। उनके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है और उसका प्रयोग करता है, सबसे बढ़िया बात है। और नीचे पढ़ लेते हैं, उनकी भाषा के प्रयोग को हतोत्साहित करना बिल्कुल गलत बात है। कभी भी किसी भी प्रकार के बच्चे को, किसी भी बैकग्राउंड से आया हो, किसी भी भाषाई पृष्ठभूमि से आया हो, कहीं से भी डिप्राइव्ड रहा हो, वंचित रहा हो, आप उसको हतोत्साहित नहीं करेंगे। बतौर टीचर तो कर ही नहीं सकते हैं। बच्चे को उसकी क्षमताओं के आधार पर वर्गीकृत करना बिल्कुल गलत बात है। मतलब बच्चे बच्चा चूंकि वंचित है तो उसमें क्षमता सीधी बात है कम होगी। अब आप उसको वर्गीकृत करो, मैंने कहा था वर्गीकरण करना, बच्चे को अलग बिठाना, ये सारी की सारी गलत बातें हैं। और बस अच्छा व्यवहार भी नहीं सिखाता। यही बात है कि किसी भी पृष्ठभूमि से बच्चा आए, उसकी सांस्कृतिक और जब भाषाई ज्ञान को आप महत्व दोगे, आप उसको क्या दोगे, इंपॉर्टेंस दोगे, तो बच्चा जो है खुश होता है अंदर से, और बच्चा फिर सीखता है, अपने आप को एक्सप्रेस करता है, अपनी सारी की सारी क्षमताओं को आपको दिखाता है। आप पहले ही उस दिन उसको डांट दो, आप उसको मार दो, तो बच्चा फिर क्या होता है, मोरल उसका डाउन हो जाता है कि भाई हमारी इतनी अच्छी स्थिति नहीं है तभी तो मेरे साथ ये हो रहा है। ऐसा नहीं करेंगे तो सबसे बढ़िया तो यही हो जाएगा, ठीक है। उसको माहौल की आवश्यकता है, इस वाले माहौल की आवश्यकता है। अठारह नंबर में आ जाइए। अठारह नंबर प्यारे बच्चे लिखा हुआ है, कक्षा में सृजनात्मक एवं प्रतिभाशाली बच्चों के लिए हस्तक्षेप निर्भर करता है, आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। एक तो पहली बात तो सृजनात्मक है यानी क्रिएटिव है, दूसरा प्रतिभाशाली यानी गिफ्टेड है, खतरनाक बच्चा है बिल्कुल, बहुत ज़्यादा होशियार और बहुत ही ज़्यादा कैसा है, सृजनात्मक मतलब क्रिएटिव, क्रिएटिव बिल्कुल बालक है। बच्चे को आवश्यक हस्तक्षेप करना चाहिए, आवश्यक हस्तक्षेप जरूरी है। तो अब किस पर निर्भर है, शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरित निर्देशन के तरीकों पर, उस उन्हें अतिरिक्त समय दिए जाने पर गलत बात, उनके प्रति स्नेही नाते होने पर गलत बात, खोपड़ी में चढ़ेगा। अगर आप ज़्यादा स्नेही नाते दोगे तो वो सर से चढ़ के आपके सर में आपके चढ़ जाएगा, बिल्कुल बिगड़ जाएगा। उन्हें अन्य बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी, अरे बच्चा है वो टीचर थोड़ी ना है, आप उसको जिम्मेदारी कैसे दे सकते हैं दूसरे बच्चों को पढ़ाने की। उसको आपको मॉनिटर नहीं बनाना है, उसको आपको डिक्टेटर नहीं बनाना है। यानी बस यही सही है, शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन के तरीकों का प्रयोग करके ही उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। यही हस्तक्षेप ज़्यादा है। उसको अतिरिक्त समय देंगे तो वो उबेगा, एक तो वैसे भी उबा है क्योंकि सृजनात्मक और प्रतिभाशाली है। आप कॉलेज स्कूल में ऐसा माहौल उसको दे नहीं पाओगे, एक तो पहले से ही उबा है, ऊपर से उसको एक्स्ट्रा समय आपको नहीं देना है, गलत बात है, ठीक है। बाकी इसने ही अगर ज़्यादा करोगे तो फिर वो चूंकि सृजनात्मक प्रतिभाशाली है वो आपके सर पे चढ़ेगा और पढ़ाने की जिम्मेदारी नहीं देनी है, उसके लिए टीचर बने हैं, टीचर ही काफ़ी हैं, ठीक है। समझ में आपको आया होगा। फिर देखो आगे लिखा हुआ है उन्नीस नंबर, अति संवेदनशील माने हाइपर, जो कैसे होते हैं हाइपर एक्टिव होते हैं, आपको ऐसे अति संवेदनशील बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त नहीं है। अति संवेदनशील का मतलब होता है, एक बार इंग्लिश बेस की पढ़ो, अति संवेदनशील की हाइपर एक्टिव होता ही होगी मेरे हिसाब से। ये देखो लिखा हुआ है अठारह number, in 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 intervention needed for creative and talented, क्या होता है टैलेंटेड, टैलेंटेड जो स्टूडेंट है उनमें हम क्या करेंगे, अरे ये तो हम कहाँ चले गए। अति संवेदनशील का मतलब होता है हाइपर सेंसिटिव, सॉरी भूल गया था मैं, क्या होता है? तो आप कहेंगे ये होता है हाइपर सेंसिटिव, सेंसिटिव, हाइपर सेंसिटिव होता है। तो अति संवेदनशील बच्चों को सिखाने में मदद, सीखने में मदद करने के लिए में से में कौन सा तरीका उपयुक्त नहीं है। अब याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा संवेदनशील है, छोटी से छोटी बातों को तुरंत का तुरंत क्या करेगा, तुरंत का तुरंत नोटिस कर लेगा। तो थोड़ा सा दिमाग लगा करके कहीं बच्चा प्रभावित ना हो जाए। एक कार्य को छोटे छोटे प्रखंडनीय खंडों में तोड़कर अधिगम के वैकल्पिक, वैकल्पिक तरीकों की तरीकों की पेशकश करके उसके दैनिक कार्यक्रम में शारीरिक गतिविधियों का समावेश करके उपयुक्त तरीका नहीं है। बेचैन होने पर अक्सर अक्सर उसे फटकार लगा के यही सही है, क्योंकि क्या पूछ रहा है, सही नहीं है, यानी गलत ढूंढना है। अगर बच्चा बेचैन हो, जो हाइपर एक्टिव है तो बेचैन तो होगा। अब बेचैन हो रहा, आप उसको फटकार लगा रहे हैं, तो चूंकि वो सेंसिटिव है, बच्चा डिप्रेशन में भी जा सकता है, तो उसको आपको डांटना नहीं है। हाँ, अगर है अति संवेदनशील है तो एक कार्य को छोटे छोटे प्रखंडनीय खंडों में तोड़ करके उसके सामने रखें। अधिगम के बहुत सारे वैकल्पिक तरीकों की पेशकश करें कि अगर ऐसे नहीं सीख रहा है तो ऐसे सिखाओ, ऐसे नहीं सीख रहा है तो ऐसे सिखाओ, अलग अलग तरीके आप निकालेंगे। उसके दैनिक कार्यक्रम में शारीरिक गतिविधियों को का समावेशन करेंगे, यानी आप कहेंगे उसको गेम खिलाएंगे, उसको फिजिकल एक्टिविटी में शामिल करेंगे। बाकी ये काम नहीं करेंगे तो नहीं पूछ रहा है तो नहीं निकाल लो। देखो, नहीं निकालना कभी-कभी बहुत सरल होता है और कभी-कभी चैलेंजिंग भी हो जाता है, तो थोड़ा सा दिमाग भी लगाते रहना है, ठीक है। आगे आ जाओ। बीस नंबर कह रहा है कि अलग-अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो, अलग-अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो विकलांग होते हैं, नहीं डिसलेक्सिक होते हैं, नहीं सृजनात्मक होते हैं। बिल्कुल सही बात है। अलग-अलग सोच, मैंने कहा था सृजनात्मक सोच क्या होती है, अलग-अलग सोच वाले पैटर्न जो होते हैं वो किस किस की खोज करते हैं, तो आप कहोगे सृजनात्मक बच्चों की अलग-अलग पैटर्न का मतलब क्या होता है, अलग-अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों, मतलब एक जैसे एक मान लो कोई टॉपिक है, मान लो थ्री मल्टीप्लाई बाई टू करना है, एक कोई बच्चा है वो सीधे कर देगा सिक्स है, कोई है तो ऐसे करेगा, कहेगा कि क्यों ना ऐसा काम किया जाए कि जो टू है उसको तीन बार जोड़ दिया जाए, two into two into two plus मतलब two plus two plus two. कोई कहेगा एक काम करते हैं कि थ्री को दो बार हम प्लस कर देते हैं, तब भी सिक्स तब भी सिक्स। तो ये किसकी पहचान कर रहा है, ये सृजनात्मकता की पहचान है, क्रिएटिविटी की पहचान है। उसके अंदर क्रिएटिविटी है, वो इतना क्रिएटिव है कि एक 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 चीज को कई कई तरह से सोच सोच सकता है, कई कई पैटर्नों के आधार पर सोच सकता है। तो ये किसकी पहचान करते हैं, विकलांग की पहचान नहीं करते, विकलांग खुद ही दूर से दिखे। डिसलेक्सिक का मतलब तो ये एक प्रॉब्लम है। स्थायी भी किसी प्रकार के बच्चे नहीं होते हैं। सृजनात्मकता जो होती है, याद रखना, अलग अलग जब डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सोच रखते हैं, अलग अलग प्रकार की एक ही चीज में अलग अलग प्रकार के पैटर्न बनाए, तो कैसा होता है वो? सृजनात्मक होता है, ठीक है। आगे आ जाओ, इक्कीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक द्वारा कक्षा में बच्चों के लिए समस्या हल करने का, समस्या हल करने के तरीके का वर्णन नहीं कर सकता है? याद रखना, गलत ढूंढना है। किसी विशेष समस्या को हल करने के बारे में अपनी विचार प्रक्रियाओं पर चर्चा, बिल्कुल ठीक बात है भाई। एक प्रश्न है, आप इसको हल करने के अलग-अलग तरीके निकलवा रहे हो, तो आप बच्चों से कहो कि ये देखो एक समस्या है, ये एक समस्या यानी प्रॉब्लम है, ये एक क्वेश्चन है, और इस पर आप चर्चा करो, आपस में प्रक्रिया करो, विचार प्रक्रिया करो, ठीक बात, ठीक है, सॉरी। दूसरा है कि कुछ हल करते समय गलतियों को करने के लिए के प्रति ईमानदार रहना। आप उनसे ये कह रहे हो कि अगर गलतियां हो तो मुझे बता दीजिएगा, ईमानदारी से गलतियां बता देना। सोच विचार परीक्षण और विभिन्न उत्तरों जैसी शब्दावलियों का प्रयोग करना, बिल्कुल ठीक बात है। अभिसरण उत्तर वाले प्रश्न को पूछना, अभिसरण, देखिए मैं अगर बात करूं आपकी 21 नंबर की अगर हम बात करते हैं तो याद रखिएगा, एक मिनट जरा सा रुकिएगा, देखो अभिसरण का मतलब होता है, एक मिनट इधर हम लोग आएंगे, देखो ये देखो लिखा हुआ है चौथा number, ask questions with convergent answer. Convergent, convergent का मतलब होता है, कन्वर्जेंट का मतलब होता है कि आप कह सकते हैं कि छोटी, देखो डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है और कन्वर्जेंट थिंकिंग होती है। कन्वर्जेंट का थिंकिंग का मतलब होता है आप ही सारी सोच कुल मिला के एक जो प्रश्न है उस पर एक प्रकार का ही सोच बनाना। अगर यहीं इसके उल्टा की बात करें जो आता है डाइवर्जेंट, क्या आता है आप कहोगे डाइवर्जेंट थिंकिंग आती है। इसका मतलब होता है कि एक चीज के विभिन्न आंसरों को खोजना या विभिन्न तरीकों को खोजना। समझ रहे हो मेरी बात, ध्यान देना। अब जरा सा इधर हम बात करते हैं, अपने प्रश्न पर आ जाते हैं। प्रश्न कह रहा था कि निम्नलिखित में से, प्रश्न कह रहा था निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक द्वारा कक्षा में बच्चों के लिए समस्या हल करने के तरीकों का वर्णन नहीं कर सकता है। ये बात तो पहले बिल्कुल सही है कि किसी विशेष समस्या के हल के बारे में विचार प्रक्रिया करो, ठीक बात है। कुछ हल करते समय गलतियों को करने के प्रति ईमानदार रहें, गलती है तो गलती को माने। विचार, सोच विचार परीक्षण और उत्तर विभिन्न शब्दावली के शब्दावलियों का प्रयोग करना बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये जो कन्व, ये जो अभिसरण उत्तर वाले प्रश्न पूछने की बात है ये थोड़ी सी गलत है। मतलब अभिसरण का मतलब होता है कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट जो चीज होती है उसको कहते हैं अपसारी सोच। तो अपसारी उत्तर जो होते हैं उन, उनमें बहुत सारे क्या होते हैं, उन, उनको अब इनको डाइवर्जेंट को आप कहते हो ओपन एंडेड क्वेश्चन, और कन्वर्जेंट को आप कहते हो, अभिसरण वाले को कहते हो क्लोज एंडेड क्वेश्चन। तो मुझे बताओ क्लोज एंडेड ज़्यादा अच्छा है कि ओपन एंडेड ज़्यादा सही है? कोई भी अगर शिक्षक सिखा रहा है तो उसको ओपन एंडेड करके सिखाना चाहिए कि क्लोज एंडेड करके? आप कहोगे ओपन एंडेड, तो यही क्या है, यही आंसर हो जाए, क्योंकि नहीं पूछ रहा है तो याद रखिएगा चौथा जो है वो आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, समस्या सॉल्व करने के वर्णन तरीका नहीं कर सकता है तो कभी भी ये टीचर नहीं कहेगा कि एक प्रकार के प्रॉब्लम के आपके पास में एक प्रकार का सोल्यूशन होना चाहिए या एक प्रकार का सोल्यूशन ही सिर्फ सीखो, ऐसा कभी भी टीचर नहीं कहेगा। ठीक है, आगे आ जाओ। बाईस नंबर लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक संवेग है यानी इमोशन है। तो याद रखना इमोशन क्या है, केवल डर। क्या डर यानी फियर। फियर क्या है एक, आप कहोगे ये एक इमोशन है। बाकी ध्यान तो अटेंशन है, ये इमोशन नहीं है। उत्तेजना भी एक इमोशन नहीं है। ठीक है, स्मृति भी इमोशन नहीं है। ये स्मृति याद करना एक कौशल कह सकते हैं, हो सकता है, ध्यान भी एक कौशल हो सकता है, उत्तेजना, लेकिन जो इमोशन होता है वो क्या है, केवल फियर यानी डर है। इमोशन वे होते हैं जो किसी खास परिस्थिति में उत्पन्न होते हैं, तो आप कहोगे ये क्या है, फियर माने डर एक क्या है, इमोशन है। ठीक है, आगे आ जाओ। लिखा हुआ है तेईस नंबर में लिखा हुआ है, एक तीन साल का बच्चा यह बताता है कि दूध बूथ पर एक मशीन द्वारा दूध का उत्पादन होता है। बच्चा छोटा है, वह रोज दूध लेने जाता है, तो वहां पर एक दूध बूथ पर एक मशीन लगी है, तो वहीं से दूध निकाल करके उसको दे दिया जाता है। अब बच्चा जो है तो लिखा है निम्नलिखित में से, निम्न में से कौन सी समझ का सबसे अच्छा स्पष्टीकरण प्रदान किया गया, ध्यान से देखना। बच्चे दुनिया का बहुत सीमित अनावरण या ज्ञान है, बात ठीक है बिल्कुल। बच्चे का जवाब दूध बूथ से दूध खरीदने के अपने अनुभव पर आधारित, ये भी बिल्कुल बात ठीक है। बच्चों ने गायों को कभी नहीं देखा, ये बात अलग, ये अलग की बात है, ये अलग की बात, ये हम ऐसा नहीं, ये तो मनगढ़ंत बातें हैं कि गायों को नहीं देखा, ये जो बातें नहीं है तो कोई सोच वाली बात नहीं है। बच्चे का परिवार को प्रेरक वातावरण प्रदान नहीं करता, ये भी गलत बात है। अब देखो ध्यान से सुनो, अब हमारे पास में दो हैं, हमारे पास में बच्चे दुनिया के बारे में सीमित न, बच्चे दूध वूध खरीदने, तो ये गलत है, ये उसका अनुभव है। रोज जो दूध लेने जाता है तो उसका अनुभव क्या कहता है, अनुभव बस इतना उस पर आधारित है कि दूध बूथ पर एक मशीन है और वहीं से दूध निकलता है, तो वो दूध क्योंकि रोज खरीदने जाता है तो वो अपने अनुभव के आधार पर बोल रहा है कि दूध का जो उत्पादन है वो कहाँ से होता है, आप कहोगे दूध का उत्पादन दूध बूथ वाली मशीन से होता है। तो ये उसका अनुभव है और बच्चे अपने अनुभव के हिसाब से ही तो किसी चीज का आंसर देते हैं, यही सही हो जाएगा। एक तीन साल का बच्चा है, दूध बूथ पर मशीन द्वारा दूध उत्पादन देखता है, तो उसका अच्छे स्पष्टीकरण क्या है, यही है कि बच्चे का जो ज्ञान है, जो उसका अनुभव है, वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ तक है, तो दूध बूथ की मशीन तक है। तो कहेंगे बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है, आगे आ जाओ।
चौबीस आ चौबीस। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है? शिक्षक की भूमिका का वर्णन देखो कौन सा कर रहा है। कक्षा में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अनुशासन बनाए रखना, बिल्कुल गलत बात है। अरे कोई तानाशाह किम जोंग उन थोड़ी ना है कि अनुशासन हमेशा बनाए रखे, गलत। एक शिक्षक को निर्धारित पाठ्य पुस्तक का पालन करना चाहिए, ये भी गलत है। शिक्षक केवल पाठ्य पुस्तक का पालन करेगा फिर तो शिक्षक शिक्षक किस बात का हुआ? उसको बच्चे के रियल, आप कह सकते हैं कि रियल ज़िंदगी से, या आप कह सकते हो कि मानव जीवन से, सामान्य जीवन से जोड़ना चाहिए। तो पाठ्य पुस्तक का अकेले कुछ नहीं है भाई। मैं आपको यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन के बारे में बता रहा हूँ क्या? मैं आपको आपके जो रोजमर्रा की ज़िंदगी है, जो डेली लाइफ है, उससे जोड़ जोड़ के बता रहा हूँ, इसलिए आपको ज़्यादा समझ में आ रहा है। फिर आगे लिखा हुआ है, सॉरी, पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने के साथ साथ दोहराने के लिए पर्याप्त समय दे, ये भी बात नहीं है। आराम के लिए जगह बनाना जहां बच्चे संवाद और पूछताछ के माध्यम से सीखते हैं, मतलब उनको ऐसा स्पेस दो कि बच्चे क्या करें, आपस में संवाद करें, पूछताछ करें, इसके माध्यम से सीखें। यही चीज़ तो बढ़िया है। हमेशा उनको ऐसा नहीं कि जोतते ही रहें, उनको बैल बना के रखा है, ऐसा नहीं है। आराम के लिए जगह बनाना जहां बच्चे क्या करें, संवाद करें, कन्वर्सेशन करें और आपस में पूछताछ करें और इसके द्वारा सीखें। इससे अच्छी कोई भी विधि नहीं हो सकती है। तो शिक्षा की सबसे अच्छी भूमिका यही होगी। ठीक है, आगे इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है। देखो पच्चीस नंबर प्रश्न में देखें, निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा समृद्ध शिक्षा को प्रोत्साहित करती है? समृद्ध शिक्षा को प्रोत्साहित कर रही कौन सी लाइन है? वह कक्षा जिसमें प्रदर्शित विभिन्न प्रकार की सामग्री बच्चों की पहुंच से परे हो। अब देखो पहुंच से परे हो गई हैं, मतलब बच्चे की पहुंच ना हो और सामग्री लंबे समय तक चलती रहे। अरे भैया ऐसी सामग्री का क्या मतलब है कि रखी तो सालों साल है, लंबे समय तक सामग्री बची हुई तो है, रखी हुई है, पर जिसके लिए आई थी उसको मिली ही नहीं है, बच्चों की पहुंच से बाहर है, सामग्री रखी है तो सामग्री रखने के लिए थोड़ी ना दी गई है कि आप सामग्री वो रखे रहे, बच्चों को सिखाएंगे नहीं, तो गलत बात हो गई। वह कक्षा जिसमें खुली गतिविधि कोन, कोन कोने हो, मतलब अच्छा अच्छा हाँ, गतिविधि कोने हो मतलब चारों तरफ खुली खुला हो वातावरण, और वातावरण का मतलब है बच्चों को छूट हो कि जहां कुछ भी रखा है उसको उठाकर देख सकें, समझ सकें। विभिन्न प्रकार की बाल साहित्य खुली सेल्फ में रखी हो, मतलब जो जो सेल्फ हो, जो अलमारियां हो वो खुली हो, और जिस दिन और जो दिन के किसी भी समय प्राप्त किया जा सके। कुल मिला कहने का ये मतलब है कि विभिन्न प्रकार की जो सामग्री हो सबके सामने हो, सब खुले में रखी हो। खुले में रखे का मतलब ये है कि बच्चा जहां से चाहे वहां से उठा के उसको पढ़ सके और वो पूरे दिन अवेलेबल हो सके। तो ये ठीक बात है, बढ़िया बात है।
अलमारी में अच्छी तरह संगठित सामग्री वाली कक्षाएं हों जहां सामग्री को एक सप्ताह में एक बार, गलत हो जाएगा। सामग्री तो आपके पास खुद है, खूब है, लेकिन एक केवल एक सप्ताह में एक बार ही लेने का उसको ऑर्डर है, गलत बात है। ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे कैसे सामग्री होगी। बच्चा स्कूल जा रहा है छः दिन, आप सिर्फ केवल उसको एक दिन दे रहे हो तो कैसे सीखेगा। पाठ्य पुस्तक सामग्री द्वारा संचालित संरक्षित योजनाबद्ध अधिगम वाली क्लास, सब गलत बात है। केवल क्या जरूरी है केवल पाठ्य पुस्तक जैसी हो, जैसी उसमें योजना लिखे बस उतना ही हम करें, ऐसा नहीं, हम अपने स्वविवेक से भी तो कुछ करेंगे। तो दूसरा नंबर सही है। आ जाओ छब्बीस नंबर में, अब फिर से इसको बड़ा कर देते हैं। एक मिनट, का पॉइंटर कहाँ है भाई, देखो छब्बीस नंबर जो प्रश्न है ये क्या कहता है। छब्बीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा में पाठ्य पुस्तकों की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन करता है। पाठ्य पुस्तकों की भूमिका, वे कक्षा में उपलब्ध संसाधन और संवर्ध में से एक हैं। बड़ी सही बात कही है, नीचे का पढ़ो। वे एक राज्य एक राष्ट्र में अधिगम में एक रूपता बनाए रखती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। जैसा राज्य जैसी जहाँ की आवश्यकता है वैसी वहाँ पर पाठ्य पुस्तकों को जो है भेजा जाएगा। पाठ्य पुस्तकें एक रूपता नहीं बना के रखती हैं। वे अध्ययन में के पाठ्यक्रम के बारे में शिक्षकों और माता पिताओं को मार्गदर्शन प्रदान करती हैं, ऐसा भी नहीं है। वह शिक्षक जो केवल किताबों से ही मार्गदर्शन प्राप्त कर रहा है वो रोबोट हो जाएगा, रियल लाइफ से नहीं जुड़ रहा तो बेकार हो जाएगा। वे संसाधन रहित संदर्भ में आवश्यक, गलत बात है कि मतलब जहाँ संसाधन नहीं है वहाँ क्या है आवश्यक अधिगम संसाधन बनाते हैं, ऐसा नहीं है। ये बिल्कुल सही बात है। मैंने आपको ये, ये बताया था कि जैसे क्लासरूम है या आप अधिगम कर रहे हैं, वहाँ बहुत तरह तरह की चीज़ों का प्रयोग किया जाता है, तो जो किताबें हैं वो भी एक प्रकार का साधन होती हैं। तो लिखा है कक्षा, वे कक्षा में उपलब्ध संसाधन, संसाधन विभिन्न भाषाएं हैं, बहुभाषा भी है, विभिन्न प्रकार के व्यक्तिगत जो हैं विभिन्नताएं भी हैं, उन्हीं में से एक संसाधन का काम कौन करती हैं, किताबें। तो बस यही सही है, दिमाग लगाओगे तो समझ में आएगा। जो किताबें हैं वो सर्वे सर्वा नहीं हैं, बल्कि क्लास में आप विभिन्न प्रकार की संसाधनों का प्रयोग करते हो, उनमें से एक संसाधन किताबें भी हैं। सिर्फ इतना पाठ्य पुस्तकों की भूमिका का सबसे अच्छा वर्णन ये है। पाठ्य पुस्तकें बच्चे की जिंदगी नहीं है, पाठ्य पुस्तकें केवल निर्देश नहीं प्रदान करती हैं, पाठ्य पुस्तकों के हिसाब से कुछ भी ज़्यादा चीज़ें नहीं होती हैं, सिर्फ ये एक प्रकार का साधन है। ठीक, I hope आपको समझ में जरूर आया होगा। देखो लिखा है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 ने अपनी समझ फिल इन the blank से प्राप्त की है, तो आप कहोगे रचनावाद से, यानी स्ट्रक्चरिज्म से। देखो सबसे पहला जो ये सबसे पहला जो हमारे पास में करिकुलम एनसीएफ बना था वो बना था 1975 में, फिर फिर बना 1988 में, फिर बना आपका 1988, फिर बना आपका 2000 में, उसके बाद आपका बना 2005 में। तो कहा जाए 2005 वाला कौन से नंबर का है, आप कहोगे चौथे नंबर का है। कौन से नंबर का है? चौथे नंबर का है। हालांकि अभी जो एनईपी 2020 आई है वो फिर से एक वकालत कर रही है कि भैया एक काम एक काम किया जाए कि एक नया करिकुलम फ्रेमवर्क फिर से तैयार किया जाए, लेकिन याद रखना अभी तक यही जारी है। तो अगर पूछा जाए 2005 जो है वो कौन से नंबर का है, चौथे नंबर का है। और इस इसमें अपनी समझ कहाँ से ली है, तो रचनावाद से ली है, यानी ये एक संप्रदाय है, याद रखिएगा, तो इससे ली है अपनी समझ। बाकी मानवता ये सब गलत बातें हैं, ठीक है, याद रखिएगा। रचना अपनी समझ का मतलब है इस, ये जो आधारित है किस पर आधारित है, तो रचनावाद पर आधारित है, ठीक है। आगे आ जाओ 28, यदि कक्षा में बच्चों को प्रेरित समझा जा सकता है, यदि मतलब बच्चे कैसे हैं, मोटिवेटेड हैं, यदि कक्षा में बच्चे मोटिवेटेड हैं कब समझा जा सकता है, यदि वे अच्छी तरह से स्कूल वर्दी पहन के आते हैं, वर्दी पहन के आते हैं तो मोटिवेटेड कैसे हो गए। कक्षा में अनुशासन मतलब आप उनको जबरदस्ती बिठाए हो तभी वो मोटिवेटेड नहीं है। वे सभी नियमित उपस्थित होते हैं, अरे आपने नियम लगा रखा है कि पचहत्तर परसेंट अगर प्रेजेंटी नहीं हुई तो स्कूल से बाहर कर देंगे, फेल कर दिया जाएगा, पेपर नहीं देने दिया जाएगा, तब भी वो मोटिवेटेड नहीं है। वे शिक्षक से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं, अब वो क्या है, अभिप्रेरित हैं। क्या है, अब वो प्रेरित हैं, पूरी तरीके से मोटिवेटेड हैं। अब उनको मोटिवेटेड तब समझा जाएगा जब आपने कोई चैप्टर पढ़ाया, बच्चों ने सुना, अब बच्चे आपसे भर भर के प्रश्न पूछ रहे हैं, आपसे उसको उसकी समझ को बनाने के लिए, उसकी स्पष्टीकरण के लिए आपसे खूब प्रश्न पूछ रहे हैं, तब आप कहोगे अब बच्चा एक्टिव है, या आप कहोगे अब बच्चा सही से ध्यान दे रहा है, ठीक है, तो ये वाला सही है। उनतीस नंबर में आ जाओ। उनतीस नंबर कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों में अधिगम में सुधार करने के लिए के लिए सबसे सबसे अधिक उपयुक्त है। सुधार करने के लिए बच्चों में सुधार करना है, ध्यान से देखना, ठीक है, बच्चों के अधिगम में क्या करना है, सुधार। नियमित मूल्यांकन परीक्षा आयोजित की जानी चाहिए, बिल्कुल घटिया ऑप्शन है, परीक्षा पर तो आना ही नहीं है, ठीक है। अधिगम में सुधार करना है इसका मतलब परीक्षाएं कराने लगो, ऐसी कोई बात नहीं है। दूसरा लिखा है शिक्षक को विभिन्न उदाहरणों और चित्रों का प्रयोग करके विषय को समझाना चाहिए, थोड़ी सी ठीक बात है, बहुत अच्छी नहीं है। कक्षा में सभी प्रकार की शिक्षण सामग्री होनी चाहिए, अरे पढ़ाने वाला नहीं है तो सामग्री क्या करेगी, शिक्षण सामग्री पड़ी है फिर भी क्या बच्चे उससे पढ़ने लगेंगे, ऐसा नहीं है। शिक्षक को वास्तविक जीवन की स्थितियों पर बच्चों को एक दूसरे के साथ, बिल्कुल सही है, ये भी गलत हो गया है, क्योंकि इससे बेस्ट क्या है, ये है। मैंने कहा है CTET का पेपर देते समय चारों ऑप्शंस को ध्यान से पढ़ना, अगर आपने कोई भी छोड़ा तो वहीं पर आप गलती कर बैठेंगे। चारों को ध्यान से पढ़ो, तब आप किसी भी डिसीजन को अपने आप में बनाओ। शिक्षा कोई भी याद रखिएगा, अगर आप कोई भी अधिगम को वास्तविक जीवन से जोड़ रहे हैं, रियल लाइफ से जोड़ रहे हैं तथा एक दूसरे से बात बातचीत करने में उनकी मदद कर रहे हैं, तो इससे बेहतर ऑप्शन कोई भी नहीं हो सकता है उनके बच उनको सुधारने का। ठीक है, आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न है, अनुशासन जो अधिगम वातावरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, किस तरह मदद करता है? यानी जो अनुशासन है, याद रखिएगा अनुशासन जो होता है वो लगभग सेल्फ आना चाहिए, माने खुद से जब बच्चा क्या होगा, सेल्फ डिसिप्लिन में होगा, जब बच्चा खुद से सेल्फ डिसिप्लिन में होगा तब वो सबसे बढ़िया है। बच्चों को अपनी शिक्षा को विनियमित और मॉनिटर करने के लिए चुप्पी साधे रहना बिल्कुल गलत बात है। आप तो बच्चे को डर दिखा रहे हैं, शिक्षक निर्देश देगा तो फिर किस बात का अनुशासन है। बच्चे पाठ को रट करके ये भी गलत है, बस यही सही है। बच्चे क्या करें, अपनी शिक्षा को विनियमित करें, यानी क्या करें, संभालें और मॉनिटर करने में अगर वो उनकी मदद करता है तो वही अनुशासन सबसे बढ़िया माना जाता है। ठीक है, तो आज की क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर आपको एक क्लास पसंद आई है, आई होप आपको पसंद आई ज़रूर होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आप यानी मेरे साथ रोज़ पढ़ते रहेंगे CDP CDP child development and pedagogy. मैं हूं शशांक, आप आपसे विदा लूंगा। अगली क्लास में आपसे मिलता हूं कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ में, कुछ नए तरीकों के साथ में। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जितने भी नए छात्र आए हैं उनका बहुत ही तहे दिल से स्वागत है, और जो भी पुराने बच्चे हैं उनका तो बहुत ज़्यादा आभार है, क्योंकि वो हमारे साथ हमेशा जुड़े रहते हैं, इस मुहिम में हमेशा जुड़े रहते हैं। आज मैं विदा लूँगा, अगली क्लास में आपसे मिलता हूँ कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।